नमस्कार दोस्तों, ट्रिपेटिक की तरव से आप सभी को रिपब्लिक डे की हार्दिक बधाई आज ट्रिपेटिक लेकर आया है रिपब्लिक डे के सुन्मेहरे मोके पर रिपब्लिक डे से जुड़े कुछ इंटरस्टिंग फैक्स ये साल इंडिया 73 वा रिपब्लिक डे मनाने वाला है तो आईए जानते हैं कुछ दिल्चस्प फैक्स एक, पहले 26 जनवरी को पूर्ण स्वराज यानि Complete Independence Day के तौर पर मनाया जाता था इस दिन इंडिया ने डिसाइड किया था to fight for complete freedom दो, इस दिन साल 1950 में Constitution of India यानि की भारत के समविधान को force में लाए गया था भारत के सबसे पहले प्रेजिडेंट डॉक्टर राजेंदर प्रसाद ने अपनी प्रेजिडेंट्शिप की शपत 26 जनवरी को ली थी तीन, गरतंत्र दिवस समहरों तीन दिन लंबा होता है जो 29 जनवरी को beating retreat समहरों के साथ समाप्त होता है चार, क्या आप जानते हैं कि पहली गरतंत्र दिवस परेज कब हुई थी? चलिए हम आपको बता देते हैं पहली गरतंत्र दिवस परेज राजपत पर 1955 में आयोचित की गई थी लेकिन ये पहली परेज नहीं थी इससे पहले 26 जनवरी 1925 को गरतंत्र दिवस परेज राजपत के बजाए ततकालीन इर्वीन स्टेडियम में हुई थी उस वक्त एर्वीन स्टेडियम के चारो तरफ चार दिवारी नहीं थी और इसके पीछे लाल किला साफ नजर आता था इस नाम का एक क्रिश्चिन सॉंग हर साल रिपब्लिक डे परेड पर प्ले किया जाता है ऐसा कहा जाता है कि ये महात्मा गांधी का सबसे फेवरेट था नमबर शे भारत रद्र, पद्मा अवार्ड और कीरती चक्र जैसे महत्वपुरुन अवार्ड की घोशना भी रिपब्लिक डे के दिन ही की जाती है नमबर साथ, आप ये बाद जानते ही होंगे कि हर साल रिपब्लिक डे के अफसर पर हमारे प्राइम मिनिस्टर इंडिया गेट पर स्थिद नैशनल वार मेबोरियल में शहीद जवानों को शुरत धांज ली देते हैं नमबर आठ, जैसी राष्ट्रपती जंटा फहराते हैं, उन्हें 21 तोपों की सलामी दी जाती है इस मोखे पर नौ सिना और थल सिना के द्वारा देश्ट की आजादी के लिए लड़े शहीदों के संबान में बंदू को और तोपों से सलामी दी जाती है नमबर नौ, भारत के राष्ट्रिय द्वाच को बिंगली वैंखाया ने डिजाइन किया था वो एक भारती इस पर तंत्रता से नानी थे, वो बहात्मा गांधी जी के फॉल्लवर थे नमबर तास, राजपत पर 1955 से परेड होती है, 1950 से 1954 से परेड की जगाँ बदलती रही लालकिला, नैशनल स्टेडियम, किंग्सबे कैम्प और राम लीला घ्राउंड में इससे पहले परेड होती थी नमबर ग्यारग, भारते समविधान की दो कॉपीज हैं, एक अंग्रेजी में और एक हिंदी में और भारते समविधान की दोनों ही परांतियां हाथ से लिखी गई है नमबर बार, 26 जनवरी के परेड के दुरान हर साल किसी ना किसी देश के व्रधान मंत्री या राश्ट्रपती या शासक को अथिधी के रूप में बुलाया जाता है 26 जनवरी 1950 को आयो जित पहले परेड में अतिदी के रूप में इंडोनेशिया के राष्टरपती डॉक्टर सुकरणों को अमंत्रेत किया गया था नमबर 13 परेड के दिन परेड में भाग लेने वाले सभी तक सुभा दो बजे ही तयार हो जाते हैं और सुभा तीन बजे तक राजपत पर पहुँच जाते हैं नमबर 14 परेड में शामिल सभी जांकियां बांच किलोमीटर प्रती घंटे की गती से चलती ताकि इनवाइटेड व्यक्ती इसे अच्छे से देख सके आपको ये जानकर आशर्रे होगा कि इन जांकियों के चालक एक छोटी सी खिड़की के माधियम से वहनों को चलाते हैं नमबर 15 गरतंत्र दिवस की परेड में भाग लेने वाले सेना के जवान स्वधेश में निर्मित इनसास राइफल लेकर चलते हैं ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईए इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेर जरूर कीजिए भारत के 73 वे रिपब्लिक डे की आप सब को शुब कामना आए